आज सुनिए दिल को छू लेने वाली ये कहानी छांव। आखिर एक पिता ने अपने बेटे से क्यों कहा, बेटा, मेरी चारपाई बाहर बरामदे में लगवा दो ना। जानने के लिए सुनिए ये कहानी। बुज़ुर्ग पिताजी बार बार जिद कर रहे थे कि उनकी चारपाई बाहर बरामदे में डलवा दी जाए। बेटा बड़ा परेशान था सोच सोच कर। बहू दूर खड़ी बड़बड़ा रही थी। भला कोई बुज़ुर्गों को अलग से कमरा देता है क्या? हमने दूसरी मंजिल पर बड़ा सा कमरा दे रखा है। एसी, टीवी, फ्रिज सब सुविधाएँ हैं उसमें। नौकरानी भी दे रखी है उनकी सेवा के लिए। पता नहीं सत्तर साल की उम्र में सठिया गए हैं शायद। पिताजी कमज़ोर और बीमार हैं। जिद कर रहे हैं तो उनकी चारपाई गैलरी में डलवा ही देता हूँ, विकास ने अपनी पत्नी से कहा। पिता की इच्छा पूरी करना उसने अपना स्वभाव बना रखा था। अब पिताजी की चारपाई बाहर बरामदे में आ गई थी। हर समय चारपाई पर पड़े रहने वाले पिताजी अब टहलते टहलते गेट तक भी पहुँच जाते थे। कुछ देर सुबह सुबह लॉन में टहलते रहते थे। नाती पोतों के साथ खेलते, बातें करते, हँसते, बोलते और खूब मुस्कुराते थे। कभी कभी बेटे से अपनी मनपसंद की खाने की चीज़ें भी लाने की फरमाइशें भी करते थे। खुद भी खाते, बेटे बहू और बच्चों को भी खिलाते। अपने ज़रूरत के सामान विकास को आते जाते बोल देते और आ जाता। धीरे धीरे ये सब करते करते उनका स्वास्थ्य थोड़ा थोड़ा अच्छा होने लगा था। दादा, मेरी बॉल फेंको ना। गेट में प्रवेश करते हुए विकास ने अपने पाँच वर्षीय बेटे की आवाज़ सुनी तो वो अपने बेटे को डांटने लगा, अंकुर, बाबा बुज़ुर्ग हैं, उन्हें ऐसे कामों के लिए मत बोला करो। अरे, पापा, दादा रोज हमारी बॉल उठाकर फेंकते हैं। अंकुर ने बड़े भोलेपन से अपने पिताजी से कहा, क्या? विकास ने बड़े आश्चर्य से पिता की तरफ़ देखा। तब पिताजी बोलते हैं हाँ बेटा, तुमने ऊपर वाले कमरे में हमें सारी सुख सुविधाएँ दे रखी थी, सारे इंतज़ाम कर रखे थे तुमने, लेकिन वहाँ तुम लोगों का साथ नहीं था मुझे। तुम लोगों से बातें ही नहीं हो पाती थी। जब से गैलरी में चारपाई पड़ी है, निकलते बैठते तुम लोगों से बातें भी हो जाती हैं और शाम को अंकुर और अंकिता का साथ भी मुझे मिल जाता है। बहुत अच्छा लगता है उनके साथ बातें करना और खेलना मुझे। पिता कहे जा रहे थे और विकास मन ही मन सोच रहा था। बुज़ुर्गों को शायद भौतिक सुख सुविधाओं की ज़्यादा ज़रूरत नहीं पड़ती। उन्हें तो ज़रूरत है अपनों के साथ की, अपनों के प्यार की।
दोस्तों, हम सभी को बुज़ुर्गों का सम्मान करना चाहिए। यह हमारी धरोहर है और अपने बुज़ुर्गों का ख्याल रखना हमारा कर्तव्य है। ये वो पेड़ हैं जो हो सकता है हमें थोड़े कड़वे लगें, लेकिन इनके फल बहुत मीठे हैं और इनकी छांव का तो कोई मुकाबला ही नहीं कर सकता। दोस्तों, कहानी कैसी लगी कमेंट करके ज़रूर बताइएगा तथा मेरे चैनल को लाइक और सब्सक्राइब करके मेरा प्रोत्साहन अवश्य करें। मिलती हूँ ऐसी ही एक नई और अनोखी कहानी के साथ। धन्यवाद।